भारत पहुंचे 800 पाकिस्ताने हिंदू परिवारों को बिना नागरिक्ता के वापस लोटना पड़ा है खबरे की राजिस्तान में 2021 में पाकिस्ताने हिंदू भारत आये थे लेकिन इने नागरिक्ता पाने में माय उसी हाथ लगी भारत में पाकिस्तानी अल्पसंख्यक प्रवासियों के हक की आवाज उठाने वाली संस था सिमान प्लोक संगठन ने ये दावा किया है इनमें से कई हिंदू परिवारों ने भारती नागरिक्ता के लिए ओनलाइन आवेदिन भी किया था उनमें से कई है देखने के बाद पाकिस्तान लोट गए कि उनके नागरिक्ता आवेदिन में कोई प्रगती नहीं हुई है अंग्रेजी अखबार दे हिंदू के रिपोर्ट के बताबिक ग्रिह मंत्राले ने 2018 में एक उनलाइन नागरिक्ता आवेदिन प्रक्रिया शुरू की थी साथ राज्यों के 16 कलेक्टरों ने पाकिस्तान, आफगानिस्तान और बांगलादेश के हिंदों, इसाईयों, सिखों, पार्सियों, जैन और बौधों को नागरिक्ता देने के लिए ओनलाइन आवेदिन स्विकार किये, भारत सरकार्णी अधिकार गुज्राज, 36 गड़, राजिस्थान, हर्याना और पंजाब के 13 जिला कलेक्टरों को दिया था ग्रिह मंत्राले ने 22 दिसंबर 2021 को राजसभा कर सूजित किया था कि ओनलाइन मोड्यूल के अनुसार 14 दिसंबर तक मंत्राले के पास नागरिक्ता के लिए 10,635 आवेदिन लंबित थे, जिन में सिर 7,306 आवेदिक पाकिस्तान से थे सिमान्त लोक संगठन के अध्यक्ष हिंदू सिंग सोधा ने कहा कि अकेले राजस्थान में 25 दर पाकिस्तानी हिंदू हैं जो नागरिक्ता के इंतजार कर रहे हैं जिन में से कुछ तो दशकों से भी अधिक समय से हैं उन में से कहीं ने ओफलाइन मोड में आवेदिन किया है